may december. Film समीक्षा। may december 2023 की अमेरिकी ड्रामा film है, जिसका निर्देशन Todd Haynes ने किया है और इसकी पटकथा Samy Burch ने लिखी है, जो बर्च और Alex Mechanik की कहानी पर आधारित है। Mary Kay Letourneau scandal से पूरी तरह प्रेरित, इसमें Natalie Portman एक अभिनेत्री की भूमिका निभाती हैं, जो विवादास्पद महिला Julianne Moore से मिलने और उसके जीवन का अध्ययन करने के लिए यात्रा करती है, जो एक film में अभिनय करने के लिए तैयार है, एक महिला जो 23 साल की उम्र में बदनाम हुई थी। उनके पति Charles Melton के साथ रिश्ता तब शुरू हुआ जब वह 13 साल के थे। film की घोषणा जून 2021 में की गई थी, जिसमें पोर्टमैन और मूर कलाकारों में शामिल हुए थे। फिल्मांकन 2022 के मध्य में सवाना, जॉर्जिया में हुआ। इसका प्रीमियर 20 मई 2023 को छिहत्तरवें कांस film फेस्टिवल में हुआ, जहां नेटफ्लिक्स ने उत्तरी अमेरिकी वितरण अधिकार हासिल कर लिए। 1 दिसंबर 2023 को नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीमिंग से पहले may december को 17 नवंबर 2023 को संयुक्त राज्य अमेरिका के चुनिंदा सिनेमाघरों में रिलीज किया गया था। इसे आलोचकों की प्रशंसा और विभिन्न प्रशंसाएं मिलीं, जिसमें इक्यासीवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स में चार नामांकन और एक सर्वश्रेष्ठ मूल पटकथा नामांकन शामिल है। छियानवेवें अकादमी पुरस्कार में और अमेरिकी film संस्थान द्वारा 2023 की शीर्ष 10 फिल्मों में से एक के रूप में चुना गया था। 2015 में अभिनेत्री एलिजाबेथ बेरी एक स्वतंत्र film में अपनी आगामी भूमिका पर शोध करने के लिए सवाना, जॉर्जिया पहुंची। एलिजाबेथ ग्रेसी एथर्टन्यू का किरदार निभाएंगी, जो उन्नीस सौ बानवे में 36 साल की उम्र में अपने बेटे जॉर्जी के सहपाठी 13 वर्षीय कोरियाई अमेरिकी जो यू के साथ पालतू जानवर की दुकान पर बलात्कार करते हुए पकड़ी गई थी, जहां वे दोनों काम करते थे। जेल की सजा के दौरान ग्रेसी ने जो के बच्चे को जन्म दिया। तेईस साल बाद ग्रेसी और जो की शादी हुई और उनके तीन बच्चे हैं, ऑनर जो कॉलेज में है और जुड़वा बच्चे चार्ली और मैरी जो हाई स्कूल से स्नातक होने वाले हैं। एलिजाबेथ ने ग्रेसी और जो से उनके रिश्ते के बारे में साक्षात्कार लिया। पालतू जानवर की दुकान पर जाकर जहां दंपति मिले और काम किया, एलिजाबेथ ने स्टॉक रूम देखा जहां ग्रेसी और जो को सेक्स करते हुए पकड़ा गया था और अकेले ही उस दृश्य को दोहराया। वह ग्रेसी के पहले पति टॉम जॉर्जी, जो अब एक संगीतकार है, और उसके बचाव वकील से बात करती है।
वे ग्रेसी को अलग अलग तरीकों से चित्रित करते हैं, उसे भोला और निष्क्रिय बताते हैं, लेकिन यह भी दिखाते हैं कि उसके कार्य कितने विनाशकारी थे। जो एक अनाम मित्र के साथ एक निजी पाठ वार्तालाप में संलग्न है, जो मोनार्क तितलियों को पालने के अपने शौक को साझा करता है। एक बिंदु पर वह उन्हें एक साथ छुट्टियाँ मनाने का प्रस्ताव देता है, लेकिन वह उसे यह याद दिलाकर मना कर देती है कि वह शादीशुदा है। एलिजाबेथ जुड़वा बच्चों के हाई स्कूल में एक प्रश्नोत्तरी में भाग लेती है और एक सेक्स दृश्य की शूटिंग के दौरान अभिनेताओं और चालक दल के सदस्यों द्वारा महसूस की जाने वाली अंतरंगता पर चर्चा करती है। जब एलिजाबेथ कहती है कि उसे नैतिक रूप से अस्पष्ट किरदार निभाने में मजा आता है, तो मैरी स्पष्ट रूप से नाराज हो जाती है। घर पर चार्ली जो के साथ भांग का सेवन करता है, जो अपने बेटे को बताता है कि उसने पहले कभी भांग का स्वाद नहीं लिया है। हाई जो टूट जाता है और चार्ली की बाहों में रोता है। एलिजाबेथ के साथ परिवार ने जुड़वा बच्चों के स्नातक होने का जश्न मनाया। रेस्तरां में उनकी टॉम, जॉर्जी और ग्रेसी के पुराने परिवार से अजीब मुठभेड़ होती है। जॉर्जी का प्रस्ताव है कि ग्रेसी के जीवन के बारे में विवरण के बदले एलिजाबेथ उसे film में संगीत पर्यवेक्षक के रूप में नौकरी दिलाएं। उनका दावा है कि उन्होंने ग्रेसी की डायरी पढ़ी और पाया कि उसके बड़े भाइयों ने उसका यौन शोषण किया था। जॉर्जी ने यह भी धमकी दी कि अगर उसे काम नहीं दिया गया तो वह film रिलीज होने पर प्रेस में उसकी निंदा करेगा। एलिजाबेथ को जो से घर जाने के लिए सवारी मिलती है। एलिजाबेथ जो को अपने आवास पर आमंत्रित करती है, जहां वह उसे एक पत्र देता है जो ग्रेसी ने उसे अपने रिश्ते की शुरुआत में लिखा था। दोनों ने सेक्स किया और एलिजाबेथ ने जो से कहा कि उसके पास अभी भी एक नया जीवन शुरू करने का समय है। जो एक बार चला जाता है तो वह अपने अनुभवों को कहानी के रूप में संदर्भित करती है, यह कहते हुए कि कहानी उसका जीवन है। जो रो रो कर ग्रेसी से अपने रिश्ते की शुरुआत के बारे में पूछता है और सोचता है कि क्या वह बहुत छोटा था। ग्रेसी ने जोर देकर कहा कि उसने उसे बहकाया और बार बार पूछा कि वास्तव में नियंत्रण किसका था। ग्रेजुएशन की सुबह जो कि तितलियों में से एक उसके क्रिसलिस से निकलती है।
बाद में पूरा परिवार चार्ली और मैरी को स्नातक होते हुए देखता है, जबकि जो भीड़ में अकेले रोता है। जैसे ही एलिजाबेथ जाने की तैयारी करती है, ग्रेसी उसे बताती है कि जॉर्जी ने उसके भाइयों द्वारा दुर्व्यवहार की कहानी गढ़ी है। film के सेट पर एलिजाबेथ ने एक दृश्य के कई दृश्य फिल्माए जिसमें ग्रेसी को पालतू जानवरों की दुकान पर जो को संवारते हुए दिखाया गया है। जबकि निर्देशक संतुष्ट है, वह एक और टेक फिल्माने के लिए कहती है और जोर देकर कहती है कि दृश्य और अधिक वास्तविक होता जा रहा है।